नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में बात करेंगे colors tv का पॉपुलर शो Fanaa ishqmeinmarjawan। ये शो वैसे तो ऑडियंस को काफ़ी अच्छा लग रहा है और रास आ रहा है, लेकिन इस ऑडियंस के लॉयल फैंस के बावजूद भी ये शो अपनी टी आर पी रेटिंग में ख़राब प्रदर्शन करने के कारण इस शो के साथ कुछ हुआ है ऐसा कुछ बड़ा और आगे आने वाले दिनों में शो हो सकता है ऑफ एयर। आखिर इसकी क्या है वजह, मैं क्यों ऐसा बात कर रहा हूँ और क्यों अगर इसको ऑफ एयर किया जाता है तो क्या इसको ओ टी टी पे लाया जाएगा या हमेशा हमेशा के लिए दी एंड कर दिया जाएगा दूसरे शोज़ की तरह। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप पूरे एंड तक देखना और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। colors tv का ये पॉपुलर शो ज़ैन इमाम और रीम शेख का ये शो की लीप आने के बाद शो में कई सारे ट्विस्ट और टर्न्स डाले गए। मेकर्स की तरफ से हर वो चीज़ की गई जो कि शो को हिट बनाए, लेकिन कहीं ना कहीं मेकर्स ने इस शो को लेके गलत टाइम स्लॉट का चुनाव किया, जिसके चलते शो की टी आर पी हमेशा से ही डिक्रीज में गई है। और फाइनली मेकर्स ने अब ये मन बना लिया है कि इस शो को स्मॉल स्क्रीन से ऑफ एयर किया जाएगा। बहुत ही जल्दी ये शो जून के मिड में या जून के एंड तक ये शो ऑफ एयर हो जाएगा। उसके अलावा इस शो को ओ टी टी पे डाला जा सकता है, वूट पे आपको ये शो देखने को मिल सकता है, लेकिन फाइनली टीवी से ये शो बहुत ही जल्दी ऑफ एयर होगा, क्योंकि इसकी जो मेन रीज़न है ऑफ एयर होने का वो है वो है ख़राब टी आर पी, ऑडियंस रिटेंशन कम होना, जिसके चलते मेकर्स को और चैनल को ये डिसीजन लेना पड़ रहा है। आने वाले दिनों में कई सारे कलर्स पे शो आने वाले हैं, जिसके चलते मेकर्स ने ये हार्श रियलिटी का सामना किया होगा। वेल, अब आपको क्या लगता है, क्या आप भी मेरी बातों से इत्तेफाक रखते हैं कि इस शो को ऑफ एयर होने की सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट वजह हो सकती है वो न कि स्टोरी, इसकी जो टाइम स्लॉट है उसको मेकर्स ने कहीं ना कहीं ध्यान नहीं दिया, जिसके चलते ये शो ऑफ एयर हो रहा है। अगर आप भी इस बात से इत्तेफाक रखते हो तो नीचे comment सेक्शन में comment करके ज़रूर बताना। और आपको क्या लगता है, क्या fanaaishqmeinmarjawan ये एक बिग बजट शो को थोड़ा सा और वक्त देना चाहिए? ये शो आपको लगता है कि हाँ ये आने वाले दिनों में अच्छा परफॉर्म कर सकता है, या आपको लगता है नहीं ठीक है इस शो को ऑफर कर दो, अब इस शो में ज़्यादा दम नहीं दिख रहा है? आपका क्या है opinion? Your opinion must be known, so please अपना ओपिनियन ज़रूर बताएं। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, पीस आउट।